नमस्कार साथियों आप सभी का MKG Classes में स्वागत है आज राश्टी युवा दिवस जो की 12 जनुवरी को मनाय जाता है ये क्यों मनाय जाता है इसका क्या उद्देश रहता है और हर वर्ष क्या थीम रहती है और इसका किसी भी परिच्छा में क्या इंपॉर्टेंस रहती है इस पर बात करेंगे राश्टी युवा दिवस तो राश्टी युवा दिवस क्यों मनाय जा रहा है राश्टी युवादिवस यह हर साल कोई भी परिच्छा हो उसमें पूछा जाता है कि राश्टी युवादिवस और अंतर राश्टी युवादिवस इसका अंतर हम आगे बताएंगे और क्यों मना जाता कि इसके जन्मदिवस के उपलक्ष में मना जाता है तो यह सब चीजे हम आगे बात करेंगे कि जैसे अगर इसमें बात करें कि स्वामी विवेका नंद जी जो थे उनके जन्मदिवस पर राश्ट्री युवादिवस मनाया जाता है तो उन्हीं के जिसे जन्म दिन और इसका अस्थान 12 जनवरी 1863 को इनका जन्म कलकत्ता में हुआ था कभी-कभी ये भी पूछा जाता है कि स्वामी विवेकानन जी का जन्म कहां हुआ था किश्चन में हुआ था उसके बाद मरत्त और अस्थान मरत्त जो है चार जुलाई 1902 को वास्तिविक नाम क्योंकि स्वामी तो बाद में बने वो उनका रियल नाम जो था नरेंद्र नात दत था उनके पिता जी का नाम विश्व वने शरी देवी इसी प्रकार से आगे देखते हैं कि उनके गुरु जो थे गुरु की अगर बात करें कि राम क्रश्ड परमहंस हर व्यक्त की काम्याबी में जो अहम रोल अदा करने वाले हर व्यक्त की काम्याबी में अहम रोल अदा करने वाले गुरु तो इनके भी गुर यह था कि उठो जागो तब तक मत रुको जब तक लक्ष प्राप्त ना हो जाए यह हर एक बिक्त को इस लाइन को लागू करना चाहिए कि उठो जागो तब तक ना रुको जब तक लक्ष प्राप्त ना हो जाए और इसके आगे यह आज जैसा कि अभी शुरुवात में बताय कि राश्टी युवा दिवस 12 जन्वरी को और ये राश्टी युवा दिवस मनाने की घोषडा कब हुई थी ये 1984 में और सुरुवात कब हुई 85 में काफी स्टूडेंट्स किसी भी परिच्छा में जाते हैं कि इसमें कन्फ्यूज आते हैं कि घोषडा तो 1984 में की गई लेकिन जो लागू हुआ शुरुवात हुई वो 85 में हुई 2024 की अगर बात करें इसका आयोजन महरास्ट के नासिक में आज के दिन हुआ है और जो थीम है इसका उदेश है सब कुछ आपके दिमाग में कुछ भी हो जो भी इस प्रत्वी पर हो रहा है इस ब्रंभान में जो कुछ भ हो रहा है वही थीम आज की रखी गए सब कुछ आपके दिमाग में इची को आगे देखते हैं कि और कि थीम अगर हम बात करें कि 2023 की थीम पिछले साल का बहुत चर्चित यो वाक्या है विक्षित युवा विक्षित भारत इससे एक सब्द ये निकल के आता है कि हमारे इंगिनियर साहब बोला करते हैं कि जिस और जमानी चलती है उस और जमाना चलता है उसी प्रकार से विक्षित युवा विक्षित भारत जिस देश का युवा समझदार होता है ग्यानी होता है आगे बढ़ता है उस देश का हमेशा कल्याड होता है में डिफरेंस जो मैं बताने को था यह अंत अगर अंतर राश्टी कभी आ जाया आपके question में तो वो 12 अगस्त याद रखना है आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोग MKG क्लासे से इसी प्रकार से जूड़े रहिए आप सभी लोगों का think